आप सभी का मेरे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो भी gold की ज्वेलरी होती है, उस gold की ज्वेलरी का कैलकुलेशन हम किस प्रकार से निकालें कि जो भी हम ज्वेलरी ख़रीदने जा रहे हैं उसका कैलकुलेशन कैसे होगा, ठीक है। क्योंकि आपको मालूम है कि मार्केट में जो भी हम ज्वेलरी ख़रीदने जाते हैं तो वो 24 कैरेट gold की नहीं रहती है, क्योंकि 24 कैरेट gold जो है उतना सॉफ्ट होता है कि उसकी ज्वेलरी जो बनेगी तो वो यूज़ लायक नहीं रहेगी और बहुत जल्दी टूट जाएगी, ख़राब हो जाएगी और लोगों को बनाने, जो बनाने वाले होते हैं उनको बनाने में भी दिक्कत होती है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि जो जिसको अपन लगभग 100% प्योर gold होता है उसकी प्योरिटी अपन 24 कैरेट है ना अपन व्यक्त करते हैं। यानी सोने की शुद्धता को किस में व्यक्त की जाती है? कैरेट में। किस में व्यक्त की जाती है? कैरेट में। तो मान लीजिए 100% शुद्ध gold जो है वो 24 कैरेट का है। कितने कैरेट का है? 24 कैरेट। और उसकी कीमत जो है मान लीजिए 10 ग्राम है ना, एक तोला या 10 ग्राम की कीमत जो है वो तीस हज़ार रुपये है। कितने रुपए है? तीस हज़ार रुपये। तो अब हम ये जानेंगे। अच्छा, एक और चीज़ आपको मालूम है कि जो भी gold की ज्वेलरी बनाई जाती है उसमें क्या-क्या मिलाया जाता है। उसमें gold के अलावा सिल्वर रहता है और कॉपर, है ना। मुख्य रूप से gold रहता है, सिल्वर रहता है, कॉपर रहता है। इनको मिला करके और उसको गर्म किया जाता है। और जब गर्म करते हैं, जब सब पिघल जाता है, पिघलने के बाद वो लिक्विड लिक्विड सोल्यूशन बन जाता है। और फिर जब मिक्स होने के बाद जब वो होमोजीनियस मिक्सचर बन जाएगा, यानी एक सोने का विलयन बन जाएगा, तो फिर सोने और अन्य धातुओं का जो मिश्रण होता है, बाद में जब उसको ठंडा करते हैं तो फिर वो एक नया रूप ले लेता है। और उसी की जो है मतलब उसी का जो है एक निश्चित प्रकार के सांचे में या निश्चित प्रकार का जो ढांचा रहता है उसमें उसको डाल देते हैं और वो ठंडा होकर के एक विशिष्ट प्रकार का जो भी ऑर्नामेंट्स है, जो भी ज्वेलरी है वो बन जाती है। तो इस प्रकार से वो लोग बनाते हैं, फिर उसके बाद छटाई करते हैं और उसकी सफाई करते हैं। तो आज हम ये जानेंगे कि जो भी हम बाज़ार से सोना ख़रीदने जा रहे हैं उस सोने का कैलकुलेशन दुकानदार करता है और बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता, क्योंकि बहुत सारे लोग पढ़े लिखे नहीं रहते या पढ़े लिखे रहते हैं तो जनरल कैलकुलेशन आता है उनसे, है ना। लेकिन पर्टिकुलर सब्जेक्ट, पर्टिकुलर चीज़ की कैलकुलेशन कैसे होता है, बहुत सारे लोगों से तो परसेंट निकालते नहीं आता है, और सोने के बारे में तो और बहुत सारे लोग नहीं जानते। तो इसीलिए मेरा जो आज का सब्जेक्ट है वो लोगों को जागरूक करने का है और आप सब लोगों को बताने का। तो आप देखेंगे किस प्रकार से हम कैलकुलेशन करते हैं और दुकानदार जो है क्या क्या। देखिए दुकानदार क्या करता है, दुकानदार पहले तो प्राइस ऑफ ऑर्नामेंट लगाता है। सबसे पहले प्राइस ऑफ ऑर्नामेंट यानी जो भी चीज़ है उसका वज़न के हिसाब से, फिर उसके अलावा वो उसमें मेकिंग चार्ज जोड़ता है और मेकिंग चार्ज के अलावा क्या जोड़ता है, वो टैक्स जोड़ता है ना, टैक्स टीडीएस टैक्स या जीएसटी, है ना, क्या जोड़ता है वो, टैक्स या जीएसटी जिसको अपन कह देते हैं। तो जैसे ये हो गया है ना, ये तीन चीज़ों को जोड़ करके और टोटल जो भी अमाउंट होता है उसको हम लोग क्या कर देते हैं, दुकानदार को पेड करते हैं। यानी तीन चीज़ें रहती हैं जो बिल दुकानदार हमको देता है सोने की, उस जो सोने की ज्वेलरी की, उसमें सबसे पहले तो जितना वज़न है उसकी कीमत वो जोड़ता है, फिर उसके बाद उसमें मेकिंग चार्जेस वो जोड़ता है और मेकिंग चार्जेस के अलावा टैक्स, टैक्स या जीएसटी जोड़ता है। तीन तीनों को मिला करके जो भी टोटल प्राइस होता है वो हम दुकानदार को पे करके आते हैं। तो मैं आपको जो है मुख्य रूप से आज इसके बारे में बताने जा रहा हूँ कि एक पर्टिकुलर प्योरिटी वाले gold की कीमत वो कैसे निर्धारित करता है और मार्केट में किस प्रकार से निर्धारित रहता है। तो आप देखेंगे, मान लीजिए कि 24 कैरेट या 100% शुद्ध gold की कीमत जो है वो मान लीजिए चल रही है तीस हज़ार रुपये प्रति 10 ग्राम, ठीक है। 24 कैरेट 100% शुद्ध सोने की कीमत प्रति 10 ग्राम तीस हज़ार रुपये है। तो ज्वेलरी तो 24 कैरेट की बनती नहीं है, 23 कैरेट, 22 कैरेट, 20 कैरेट, 21 कैरेट, 18 कैरेट और भी कम कैरेट की gold की ज्वेलरी बनती है। तो उसमें जैसे मान लीजिए कितने परसेंट है, कितने परसेंट शुद्ध सोना और बाकी परसेंट अदर मेटल है, वो कैसे अपन पता करें और दुकानदार जो है रेट किस प्रकार से निर्धारित करते हैं। तो ये मान लीजिए मार्केट रेट तीस हज़ार रुपये चल रहा है, है ना, तो 24 कैरेट बराबर 100% हो गया, है ना, और 10 ग्राम की कीमत जो है ये तीस हज़ार रुपये है। तो 23 कैरेट बराबर कैसे निकालेंगे, ये निकालेंगे तेईस बट्टे चौबीस गुणे सौ, है ना। तो आप देखिए आपके पास, सबके पास मोबाइल रहता है, सब कैसे कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले सीधे सीधे तेईस बटे चौबीस, है ना, गुणे सौ, ninety five point eight three percent है ना, ninety five point eight three percent, यानी कि तेईस कैरेट सोना जो है कितना परसेंट का है, ninety five point eight three percent का। तो इसके दस ग्राम की कीमत कितनी होगी, तो आप क्या करें, तीस हज़ार गुणे ninety five point eight three, है ना, कैसे निकालेंगे, तीस हज़ार गुणे ninety five point eight three और डिवाइड बाय हंड्रेड, है ना, गुणे तीस, आया अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास, अट्ठाईस सात सौ पचास। तो देखिए चौबीस कैरेट की कीमत दस ग्राम की है तीस हज़ार और तेईस कैरेट की दस ग्राम की कीमत है अट्ठाईस हज़ार सात सौ पचास, ठीक है। तो अब देखिएगा एक किलोग्राम में कितने ग्राम, एक हज़ार ग्राम, और एक ग्राम में कितने मिलीग्राम, एक हज़ार मिलीग्राम, यानी दस हज़ार मिलीग्राम बराबर एक किलोग्राम होता है। एक किलोग्राम बराबर कितने मिलीग्राम, दस हज़ार, सॉरी टेन लाख मिलीग्राम, है ना, यानी one million milligram equal to one kilogram. तो आप यहाँ पर देखेंगे ये दस ग्राम सोने की कीमत है और एक ग्राम सोने की कीमत हो जाएगी टू एट सेवन फाइव, है ना। किसकी, ये किसकी कीमत है, ये हो जाएगी एक ग्राम की, और एक मिलीग्राम की कीमत हो जाएगी टू पॉइंट एट सेवन, ये, ठीक है। इसी प्रकार से अगर आप बाईस कैरेट लेते हैं जो कि नाइन वन सिक्स परसेंट होता है, नाइन वन सिक्स परसेंट से कैसे कैसे आएगा, ये आएगा twenty two by twenty four into hundred, तो ये आपको मिल जाएगा ninety one point six percent. अब इसकी कीमत दस ग्राम की आप निकालिए तो इसकी कीमत हो जाएगी ये तीस हज़ार गुणे तीस हज़ार गुणे, है ना, ninety one point six by hundred, तो ये दस ग्राम की कीमत आ जाएगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये हो जाएगा कितनी आती है देखिएगा, तीस हज़ार गुणे नाइन्टी वन पॉइंट सॉरी तीस हज़ार गुणे ninety one point six equal to divide by hundred, सत्ताईस चार सौ अस्सी, सत्ताईस चार सौ अस्सी, ठीक है। तो ये दस ग्राम की कीमत है। एक ग्राम की हो जाएगी टू सेवन फोर एट और एक मिलीग्राम की हो जाएगी टू पॉइंट सेवन फोर, है ना। ये किसकी है, दस ग्राम की, ये एक ग्राम की और ये एक मिलीग्राम की कीमत है। तो इस प्रकार से आप जो है इस प्रकार का कैलकुलेशन का यूज़ करके और आप 10 ग्राम की कीमत, एक ग्राम की कीमत, एक मिलीग्राम की कीमत निकाल सकते हैं और उसी आधार पर आप प्यूरिटी भी निकाल सकते हैं। जैसे 22 कैरेट कितना प्यूरिटी का है, 91.6। इसी प्रकार से 20 कैरेट, 20 कैरेट की प्यूरिटी कितनी होगी, बीस बटे चौबीस गुणे सौ, है ना। देखिए कितना आता है, ये करके देखिए, है ना, बीस बटे चौबीस गुणे सौ या eighty three point three percent, eighty three point three percent, है ना। तो देखिए चौबीस कैरेट सौ परसेंट सोना कहलाया, तेईस carat ninety five point eight three percent कहलाया, बाईस carat ninety one point six percent कहलाया, बीस कैरेट एट्टी थ्री परसेंट कहलाया। तो जैसे हंड्रेड और एट्टी थ्री में जितना बाकी जो है वो क्या रहेगा, बाकी बाकी जो चांदी और तांबे को मिला करके उसको हंड्रेड परसेंट बनाया जाएगा और फिर उसके बाद उसकी ज्वेलरी बनेगी। तो बाकी जितना भी परसेंट सौ सौ यानी हंड्रेड परसेंट और ये जो परसेंटेज आ रहे हैं, यानी ये जो परसेंटेज है, ये जो परसेंटेज है, ये जो तो इतना जो है सोना होगा और बाकी अन्य धातु होगी जिसको मिला करके ज्वेलरी बनेगी। इसी प्रकार से 22 कैरेट में 91.6 परसेंट प्योर gold होगा और बाकी रेस्ट जो है वो तांबा या चांदी होगी, तांबा चांदी मिला करके बनेगी। इसी प्रकार से 20 कैरेट में 83.3 परसेंट होगा। इसी प्रकार से जो आप 18 कैरेट देखते हैं तो उसमें 75 परसेंट सोना और 25 परसेंट जो होता है वो तांबा और तांबा और चांदी, है ना, ये सब मिला करके ज्वेलरी बनती है। तो इसी प्रकार से इनका जैसे जैसे gold का कैरेट और परसेंट घटता जाएगा वैसे वैसे उसकी कीमत घटती जाएगी, ठीक है, और उसी हिसाब से हमको घाटा भी होता जाता है, ठीक है। जो सोना भले सस्ता मिलता है लेकिन हमको घाटा, क्योंकि आप पहले कम परसेंट का gold खरीदे फिर दुकानदार के पास जब उसको लौटाएंगे तो वो पंद्रह परसेंट बट्टा काटेगा। तो मान लीजिए आपने आपने कितने कितने परसेंट का सोना ख़रीदा, मान लीजिए आपने एट्टी थ्री परसेंट का सोना ख़रीदा, अब इसमें से पंद्रह परसेंट वो माइनस कर देगा तो साठ पैंसठ पैंसठ परसेंट या जिसमें भी जितना भी परसेंट वो बट्टा काटेगा उतने परसेंट का आपका सोने की कीमत होगी। तो लगभग हमको तीन चार हज़ार का एक्स्ट्रा नुकसान हो जाता है जब हम किसी चीज़ों को लौटाते हैं। तो ज़्यादा लौटाएंगे, ज़्यादा चीज़ लौटाएंगे तो ज़्यादा का नुकसान होगा, कम चीज़ लौटाएंगे तो कम का नुकसान होता है। तो ये तो अभी सिर्फ शुद्ध शुद्ध कीमत हुई। इसी प्रकार से वो क्या करता है, वो मेकिंग चार्ज जोड़ता है दुकानदार। तो देखिए मेकिंग चार्ज आप कैसे निकालेंगे। तो मेकिंग चार्ज वो कैसे निकालता है, मान लीजिए अभी मैंने आपको क्या बताया, मान लीजिए कि आपने उदाहरण के लिए 91.6 परसेंट gold जो है, है ना, 10 ग्राम की कीमत कितनी थी, मान लीजिए सत्ताईस चार सौ रुपये, ठीक है। तो अब वो क्या करेगा, एक ग्राम की कितनी हो जाएगी, सत्ताईस सौ चालीस रुपये एक ग्राम की कीमत। तो अब इस एक ग्राम की कीमत का वो कितना परसेंट, मान लीजिए कोई कोई दुकानदार दस परसेंट लगाता है मेकिंग चार्ज, कोई कोई पाँच परसेंट। तो अगर मान लीजिए कोई दुकानदार जो है बारह परसेंट लगा रहा, ठीक है, तो आपको क्या निकलना है, सत्ताईस सौ चालीस गुणे बारह बराबर भागे सौ, तो तीन सौ अट्ठाईस रुपये है ना। तो मेकिंग चार्ज जो है अगर बारह परसेंट लगाया उसने, कितना लगा दिया, तो ये आ गया तीन सौ अट्ठाईस रुपये, ये प्रति ग्राम मेकिंग चार्ज कहलाएगा। तो आप जितने ग्राम का सोना खरीदेंगे, मान लीजिए आपने पंद्रह ग्राम की चैन खरीदी, क्या खरीदी है आपने, पंद्रह ग्राम की एक सोने की चैन खरीदी। तो अब इस पंद्रह ग्राम की सोने की चैन की कीमत 9.1 परसेंट प्योरिटी वाले gold की जो रेट है प्रति 10 ग्राम सत्ताईस चार सौ, उसकी कीमत दुकानदार कैसे निकालेगा। देखिए सबसे पहले उसका वेट, तो पंद्रह ग्राम गुणे सत्ताईस सौ चालीस, है ना, देखिएगा कैसे कैसे निकालेगा वो, ठीक है। पंद्रह ग्राम गुणे सत्ताईस सौ चालीस, तो इकतालीस हज़ार एक सौ रुपये का सिर्फ सोना हुआ। उसके बाद मेकिंग चार्ज देखिएगा, है ना, मेकिंग चार्ज वो कितना जोड़ा है, तीन सौ अट्ठाईस रुपये प्रति ग्राम, है ना, बारह परसेंट। तो अब जो है तीन तीन सौ अट्ठाईस के दर से कितना जो है पंद्रह ग्राम, तो मेकिंग चार्ज हो गया चार हज़ार नौ सौ तिरानवे, चार हज़ार नौ, सॉरी, चार हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये मेकिंग चार्ज हुआ। अब इसमें जीएसटी हो गया, ठीक है। जीएसटी कितना लगता है, मान लीजिए पाँच परसेंट, ठीक है। तो एक ग्राम की कीमत है सत्ताईस सौ चालीस, सत्ताईस सौ चालीस, है ना, गुणे पाँच परसेंट, तो जीएसटी कितना हो गया ये पाँच परसेंट, एक सौ सैंतीस रुपये, है ना, एक सौ सैंतीस रुपये। अब एक सौ सैंतीस में जो है एक सौ सैंतीस गुणे आपने कितना सोना ख़रीदा, पंद्रह ग्राम, पंद्रह, तो दो हज़ार पचपन रुपये ये जीएसटी हो गया, ठीक है। कितना हो गया, दो हज़ार पंद्रह ये जीएसटी हो गया। अगर मान लीजिए आपने पाँच परसेंट के हिसाब से पंद्रह ग्राम ख़रीदा तो ये जीएसटी हो गया। तो अब जो है ये इस प्रकार से ये सब जोड़ जाड़ के, जैसे ओह लाइट गोल हो गई, तो हमारा यहीं से समाप्त होता है।